बच्चों, हम अध्ययन कर रहे हैं चैप्टर सेकंड का और हमारे चैप्टर का नाम है व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। इस चैप्टर के फर्स्ट वीडियो के तहत हमने जाना कि किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में व्यापार करने के लिए आती है। धीरे धीरे प्लासी के युद्ध व बक्सर के युद्धों में विजय हासिल करके वह बंगाल के दीवानी अधिकार प्राप्त करती है। आज के वीडियो में हम इससे आगे की कहानी का अध्ययन करेंगे कि किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा आंग्ल मैसूर युद्ध, आंग्ल मराठा युद्ध, आंग्ल सिख युद्धों में विजय हासिल करके भारत में अपने साम्राज्य का विस्तार किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं कंपनी का फैलता शासन। बच्चों, शुरुआत में कंपनी ने भारतीय क्षेत्रों पर सीधे सैनिक हमले की रणनीति नहीं अपनाई, बल्कि उसने विभिन्न कूटनीतिक प्रयासों के माध्यम से, चालाकी से, फूट डालो राज करो की नीति के माध्यम से, राजनीतिक, आर्थिक, कूटनीतिक साधनों के माध्यम से भारतीय क्षेत्रों को, भारतीय रियासतों को अपने अधीन करने का प्रयास किया। जैसे कि हम बात करते हैं कि बक्सर की लड़ाई जो कि सत्रह में लड़ी गई, इस लड़ाई में विजय हासिल करने के बाद कंपनी ने रियासतों में अपने रेजिडेंट नियुक्त करने शुरू किए और जो ये रेजिडेंट होते थे ये कंपनी के राजनीतिक व व्यावसायिक प्रतिनिधि होते थे। इनका एकमात्र उद्देश्य होता था कंपनी के हितों की रक्षा करना और कंपनी के हितों को बढ़ावा देना। धीरे धीरे इन रेजिडेंटों ने रियासतों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया, जैसे कि अगला राजा कौन बनेगा, किसे प्रतिनिधि बनाया जाएगा, या रियासतों में जो भी महत्वपूर्ण निर्णय होते थे ये रेजिडेंट उन सभी मामलों में हस्तक्षेप करने लग गए। आगे चल के हम देखते हैं कि लॉर्ड वेलेजली ने एक बहुत ही अच्छा तरीका निकाला देसी रियासतों को अपने अधीन करने के लिए। वो एक संधि लेकर आए, एक नीति लेकर आए जिसका नाम था सहायक संधि। रियासतों को मजबूर किया जाता था कि वो इस सहायक संधि पर हस्ताक्षर करें। ये सहायक संधि क्या थी? इस सहायक संधि में ये प्रावधान था कि जो रियासत इस सहायक संधि पर हस्ताक्षर करेगी वह रियासत अपनी खुद की सेना नहीं रख पाएगी, बल्कि उसे कंपनी की सेना रखनी पड़ेगी। कंपनी की सेना उस रियासत की सुरक्षा का कार्य करेगी। बदले में कंपनी उस बदले में वह रियासत कंपनी को उसकी सेना के बदले में भुगतान करेगी, उसकी सेना के बदले में रुपए देगी। यदि समय पर रियासतें कंपनी को पैसा नहीं चुकाएंगी तो जुर्माने के तौर पर उनके इलाकों को कंपनी अपने कब्जे में ले लेगी। देखा ना किस तरह से उन्होंने कूटनीतिक तरीका अपनाया। रियासतें तो सक्षम थी ना भाई खुद की सेना रखने के लिए, अब तक भी तो वो अपनी खुद की सेना रखती थी, लेकिन इन्होंने मजबूर किया कि आप अपनी सेना नहीं रखोगे, आप कंपनी की सेना रखोगे, कंपनी की सेना आपकी रक्षा करेगी और बदले में आपको भुगतान करना होगा, और यदि भुगतान नहीं करोगे तो कंपनी आपके क्षेत्र को हड़प लेगी। जैसे कि वेलेजली, जो कि सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच तक गवर्नर रहे, इनके समय में अवध के नवाब को अपना आधा इलाका इसी कारण कंपनी को देने के लिए बाध्य किया गया। और इसी तरह से हम देखते हैं हैदराबाद के भी कई इलाके छीन लिए गए। जब कंपनी को अपने राजनीतिक व आर्थिक हितों पर खतरा दिखाई दिया, अब तक तो वो कूटनीति से चल रहे थे, चालाकी से चल रहे थे, क्योंकि उनको लगता था कि भारतीय लोग बहुत भोले वाले हैं, और उनकी इस चालाकी का प्रमाण हम देख चुके हैं प्लासी के युद्ध में कि किस तरह से नवाब सिराजुद्दौला के खिलाफ उन्होंने उनके ही सेनापति मीर जाफर को खड़ा कर दिया था। फूट डालो राज करो की नीति के माध्यम से भारत पर शासन किया। लेकिन जैसे ही कंपनी को लगा कि अब कूटनीति से काम नहीं चलने वाला, तो उन्होंने प्रत्यक्ष रूप से सैनिक टकराव का या युद्ध का रास्ता अपनाने में भी हिचकिचाहट नहीं दिखाई। और इसके स्पष्ट प्रमाण के रूप में हम देख सकते हैं मैसूर को कि किस तरह से आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ। तो हम पढ़ते हैं हमारा अगला टॉपिक, टीपू सुल्तान शेरे मैसूर। अब टीपू सुल्तान को शेरे मैसूर क्यों कहा जाता है, उसकी एक स्टोरी है। एक बार टीपू सुल्तान अपने एक फ्रांसीसी मित्र के साथ शिकार खेलने के लिए गए। उनके हाथ में बंदूक थी, कटार थी। अचानक से एक शेर उनके सामने आ गया। बंदूक ने साथ नहीं दिया और हड़बड़ाहट में कटार नीचे गिर गई। टीपू सुल्तान घबराए नहीं, उन्होंने बहुत बहादुरी से उस शेर का मुकाबला किया और कटार उठा करके शेर को खत्म कर दिया। उनकी इस बहादुरी, इसी वीरता के कारण उनको शेर मैसूर के नाम से जाना जाता है। और हम देखते हैं कि उनके झंडे पर भी शेर का ही प्रतीक हुआ करता था। तो पढ़ते हैं हम कि किस तरह से मैसूर पर आक्रमण किया ईस्ट इंडिया कंपनी ने और किस तरह से उनके क्षेत्र को अपने नियंत्रण में लिया। दक्षिण भारतीय राज्य मैसूर, हैदर अली जिनका शासन रहा 1761 से 1782 तक, यहाँ पे 1782 है, 1782 तक। हैदर अली के बाद में उनके पुत्र टीपू सुल्तान 1782 से 1799 तक इनका शासन रहा। तो हम देखते हैं कि मैसूर ने इन दोनों के नेतृत्व में, हैदर अली और उनके बेटे टीपू सुल्तान के नेतृत्व में काफ़ी तरक्की की, काफ़ी ताकतवर हो चुका था मैसूर। यहाँ देखिए टीपू सुल्तान को दर्शाया गया है।
अब आंग्ल मैसूर युद्ध के क्या कारण थे? ऐसे क्या कारण रहे कि कंपनी ने हिमाकत की मैसूर पर आक्रमण करने की? क्या ऐसे कारण थे जो कि युद्ध के लिए उत्तरदायी रहे? तो हम कुछ कारणों पर चर्चा कर रहे हैं। पहला कारण है कि जो मालाबार तट है, अभी आप स्थिति देख पा रहे हैं, यहाँ जो ये अरब सागर के पास जो दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र है, यहाँ है मालाबार तट। और अभी तक हम स्टोरी में देख चुके हैं कि कंपनी जो ये बंगाल का क्षेत्र है, यहाँ पर अपना नियंत्रण स्थापित कर चुकी है और अब ये मैसूर के क्षेत्र में अटैक करेगी। फिर देखते हैं मराठा के क्षेत्र में और आगे ये हैं सिख, जो सिख वाला क्षेत्र था, आंग्ल सिख युद्ध के माध्यम से पंजाब के क्षेत्र पर अपना आधिपत्य स्थापित करेगी। तो मालाबार तट पर जो व्यापार होता था वह मैसूर रियासत के नियंत्रण में था और कंपनी इसी क्षेत्र से काली मिर्च व इलायची खरीदा करती थी। सत्रह में टीपू सुल्तान ने अपनी रियासत में पड़ने वाले बंदरगाह से चंदन की लकड़ी, काली मिर्च व इलायची के निर्यात पर रोक लगा दी। यानी कंपनी जो यहाँ से सामान खरीदती थी उस पर रोक लगा दी गई और जो स्थानीय व्यापारी थे उनको भी कंपनी के साथ व्यापार करने से मना कर दिया। किसने? टीपू सुल्तान ने। टीपू सुल्तान के भारत में जो फ्रांसीसी व्यापारी रहते थे उनसे घनिष्ठ संबंध थे और हम देखते हैं कि फ्रांसीसी और जो ये ईस्ट इंडिया कंपनी थी, अंग्रेज की जो कंपनी थी, इनके बीच में बिल्कुल नहीं बनती थी, क्योंकि इन कंपनियों में अपनी व्यापारिक प्रतिस्पर्धा चलती रहती थी। तो टीपू सुल्तान के भारत में रहने वाले फ्रांसीसी व्यापारियों से घनिष्ठ संबंध थे। फ्रांस की सहायता से टीपू ने अपनी सेना को मजबूत कर लिया था, अपनी सेना का आधुनिकीकरण भी कर लिया था। तो अब ईस्ट इंडिया कंपनी नाराज हो गई कि एक तो आप हमें माल नहीं लेने दे रहे, स्थानीय व्यापारियों को हमारे साथ व्यापार नहीं करने दे रहे, ऊपर से फ्रांसीसियों के साथ भी आपने मित्रता कर रखी है। और इन सब निर्णयों के कारण अंग्रेज क्रोधित हो गए। इन्होंने हैदर अली और टीपू सुल्तान बहुत ही महत्वाकांक्षी दिखाई देने लग गए और इनको ऐसे लगने लगा कि ये बहुत ज़्यादा घमंडी है और ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए, अंग्रेज़ों के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। इसलिए निर्णय लिया गया कि इनके साथ युद्ध किया जाए और इनकी शक्ति को खत्म किया जाए। मैसूर के साथ अंग्रेजों की चार बार लड़ाइयाँ हुई, सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर के बीच में पहली, 1780 से चौरासी के बीच में दूसरी लड़ाई, 90 से बानवे के बीच में तीसरी और 1799 में चौथी लड़ाई। अभी हमें डिटेल में इन सारी लड़ाइयों के बारे में नहीं पढ़ना है, अभी सिर्फ ये देखना है कि कंपनी किस तरह से अपने क्षेत्र का विस्तार कर रही है। तो मैसूर पर हमला किया, चार बार जंग हुई, चार बार युद्ध हुआ।
हम देखते हैं कि जो आखिरी लड़ाई हुई 1799 में, तो श्री रंगपट्टनम की आखिरी लड़ाई में कंपनी सफल हो गई, टीपू सुल्तान मारे गए और मैसूर का जो राजकाज था वो कंपनी ने अब जो पुराना वाडियार राजवंश वहाँ पर शासन कर रहा था उसको सौंप दिया और मैसूर पर सहायक संधि भी थोप दी। यानी जो मैसूर का क्षेत्र था वो कंपनी ने उस पर नियंत्रण स्थापित कर लिया और उस पर सहायक संधि भी थोप दी। आगे हम देखते हैं कि किस तरह से, ये देखिए सत्रह सौ बानवे में मराठों, हैदराबाद के निजाम और कंपनी की जो संयुक्त फौज थी, मतलब ये सारे मिल गए थे कंपनी के साथ, हैदराबाद के निजाम मिल गए थे, मराठा ने भी कंपनी का साथ दिया था। तो इनकी संयुक्त फौज ने के हमले के बाद टीपू सुल्तान को अंग्रेजों से संधि करनी पड़ी थी और उनके बेटों को बंधक बना करके लॉर्ड कॉर्नवालिस के समक्ष पेश किया गया था। ये जो बात बता रखी है ये बता रखी है तीसरे युद्ध की, कि किस तरह से एक संयुक्त सेना ने टीपू सुल्तान को हराया, संधि करने पर मजबूर किया और उनके बेटों को भी बंधक बना लिया था। यहाँ पे देखिए बुक में एक पिक्चर दिखाई गई है, टीपू का खिलौना शेर। इसमें एक यूरोपियन सैनिक को दबाए हुए है एक शेर। यह एक नकली शेर था जो कि यूरोपियन सिपाही को दबाए हुआ है। इसको जब इसको चलाया जाता था तो शेर के मुंह से दहाड़ने की आवाज़ आती थी और जो ये यूरोपियन जो सिपाही था इसके ये चिल्लाता था उस वक्त। तो ये एक प्रतीक जो खिलौना था टीपू का। 1799 में टीपू सुल्तान की जब मृत्यु हुई तो अंग्रेज इस खिलौने को अपने साथ ले गए थे और आज भी वहाँ के म्यूजियम में यह खिलौना रखा हुआ है। तो ये कुछ चित्रकार, जैसे हम ये कुछ चित्र देख पा रहे हैं, उस वक्त के जो चित्रकार थे उनको बड़ा मज़ा आता था इस तरह के चित्र अंकन करने में जिसमें कि अंग्रेज़ों की शक्ति दिखाई दे, क्योंकि वो अंग्रेज चित्रकार ही हुआ करते थे। यहाँ देखिए दूसरा हम क्षेत्र देख रहे हैं मराठों से लड़ाई कि किस तरह से मैसूर के क्षेत्र को विजित करने के बाद आंग्ल मराठा युद्ध होता है और मराठा के क्षेत्र को भी अपने नियंत्रण में किया जाता है। 1761 में पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था। पानीपत के तृतीय युद्ध से पहले तक मराठा भारत की सबसे बड़ी शक्ति हुआ करते थे, क्योंकि मुगल तो वैसे ही कमजोर हो गए थे औरंगजेब के बाद, तो मराठा एक महत्वपूर्ण शक्ति के रूप में उभर कर आए थे और अभी तक अंग्रेजों की हिम्मत नहीं हो पाई थी कि वो मराठों पर आक्रमण करे। लेकिन जैसे ही पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा हार जाते हैं, हार के बाद मराठा साम्राज्य अनेक छोटी-छोटी इकाइयों में बढ़ जाता है और जो ये इकाइयाँ, जो ये राज्य होते हैं, इनकी बागडोर अलग-अलग राजवंशों के हाथ में आ जाती है, जैसे कि सिंधिया, होलकर, गायकवाड़ और भोंसले। और ये हम जानते हैं कि जब तक एकता है तब तक शक्ति है, और जैसे ही एकता विभाजित होती है कमजोरी आ जाती है। ठीक ऐसे ही हुआ मराठा साम्राज्य के साथ कि अब तक तो अंग्रेज हिमाकत नहीं कर पा रहे थे मराठा साम्राज्य के ऊपर हमला करने की, लेकिन जैसे ही ये सब अलग अलग होते हैं, कई राज्यों में बढ़ जाते हैं, उसके बाद अंग्रेजों का आक्रमण होता है। ये सारे सरदार एक पेशवा के अंतर्गत, इन सारे सरदारों के ऊपर एक पेशवा हुआ करता था और इन सारे सरदारों ने अपना एक कन्फेडरेसी बना रखा था, एक राज्यमंडल बना रखा था, ये उसके सदस्य हुआ करते थे। और पेशवा इस राज्यमंडल का सैनिक व प्रशासकीय प्रमुख होता था, जो कि पुणे में रहा करता था। हम देखते हैं कि जब तक महादजी सिंधिया और नाना फडणवीस रहे, ये 18वीं सदी के उत्तरार्ध के दो प्रसिद्ध मराठा योद्धा व राजनीतिज्ञ थे कि मराठा साम्राज्य के विघटन होने के बाद अंग्रेज व मराठों के मध्य युद्ध हुए और ये तीन युद्ध हुए। कितने युद्ध हुए अंग्रेजों और मराठों के बीच में? अंग्रेजों और मराठों के बीच में तीन युद्ध लड़े गए। पहला युद्ध लड़ा गया सत्रह में और यह युद्ध सालबाई की संधि के साथ खत्म हुआ, जिसमें कोई भी पक्ष नहीं जीत पाया, न तो मराठे जीत पाए, न ही अंग्रेज जीत पाए। दूसरा युद्ध कई मोर्चों पर लड़ा गया। अलग अलग सरदारों ने, जो ये सिंधिया थे और जितने भी ये मराठा सरदार थे, सिंधिया हुए, होलकर हुए, इन्होंने अलग अलग अंग्रेजों के साथ कई मोर्चों पर यह युद्ध लड़ा। इसमें उड़ीसा, यमुना के उत्तर में स्थित आगरा व दिल्ली सहित कई भूभाग अंग्रेजों के कब्जे में आ गए। और 1817 और 19 में जो यह युद्ध हुआ, 1817 से 19 तक तीसरा अंग्रेज मराठा युद्ध, इसमें कंपनी ने मराठों की ताकत को पूरी तरह से कुचल दिया। पेशवा जो कि पुणे में रहता था, पेशवा को पुणे से हटा करके कानपुर के पास बिठुर में पेंशन पर भेज दिया गया। तो हमने देखा कि मैसूर का क्षेत्र तो नियंत्रण में किया ही किया। तीन युद्धों में, पहले युद्ध में हालांकि कोई भी पक्ष नहीं जीता, दूसरे युद्ध में कुछ क्षेत्रों पर नियंत्रण हासिल किया और तीसरे युद्ध में पूरी तरह से विजय प्राप्त करके मराठा साम्राज्य पर अपना नियंत्रण स्थापित किया अंग्रेजों ने। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है सर्वोच्चता का दावा। अभी तक कंपनी के हौसले बहुत ज़्यादा बुलंद हो चुके थे। कंपनी ने 19वीं सदी के शुरुआत में अपने क्षेत्रीय विस्तार की आक्रामक नीति अपनाई। अभी तक वो कूटनीति से चल रहे थे, फिर युद्ध किए, धीरे धीरे और मनोबल बढ़ता चला गया और अब उन्होंने पूरी तरह से आक्रामक नीति अपना ली। लॉर्ड हेस्टिंग्स जो कि 1813 से 1823 तक गवर्नर जनरल रहे, उनके नेतृत्व में कंपनी ने सर्वोच्चता की एक नई नीति शुरू की, क्योंकि कंपनी का ये मानना था कि उसकी सत्ता सर्वोच्च है, उसके हित सर्वोच्च हैं, उसके हित ही सभी कुछ हैं और कंपनी के हित भारतीय राज्यों से ऊपर है। वह अपने हितों की रक्षा करने के लिए वह भारतीय रियासतों को भी अपने क्षेत्र के अंदर मिला सकती है, अर्थात भारतीय रियासतों का अधिग्रहण कर सकती है। हालांकि जो स्थानीय भारतीय शासक थे, जनता थे, उन्होंने अंग्रेजों की इस सर्वोच्चता की नीति का विरोध किया कि आप ऐसे कैसे भारतीय क्षेत्रों का अधिग्रहण कर सकते हो। हम देखते हैं कि रानी चेन्नम्मा का इसमें बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा। कर्नाटक के कित्तूर में रानी चेन्नम्मा ने अंग्रेजों की इस हड़प नीति के विरुद्ध संघर्ष किया, हालांकि उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, ठीक है, अठारह सौ उनतीस में, और फिर उनकी वहीं मृत्यु भी हो गई थी। चेन्नम्मा के बाद हम देखते हैं कि कित्तूर स्थित जो संगोली है वहाँ के गरीब चौकीदार रायन्ना, दोनों का ही नाम आपको ध्यान रखना है, रानी चेन्नम्मा का भी और रायन्ना का भी, क्योंकि इन दोनों ने महत्वपूर्ण त्याग किया अंग्रेजों की नीति के विरुद्ध संघर्ष करते हुए। तो गरीब चौकीदार रायन्ना ने यह प्रतिरोध जारी रखा, लेकिन 1830 में उन्हें भी फांसी पर लटका दिया, यानी अंग्रेजों की हिमाकत बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही थी। 1830 के दशक के अंत में ईस्ट इंडिया कंपनी रूस के प्रभाव से डरी हुई थी। उसे उत्तर पश्चिम के क्षेत्र में रूस के आक्रमण का भय था। कंपनी को भय था कि रूस का प्रभाव संपूर्ण एशिया में न फैल जाए। इसी भय के चलते अंग्रेजों ने भारत के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र पर अपना नियंत्रण करना शुरू किया। उन्होंने 1838 से 1842 के बीच में अफगानिस्तान के साथ एक लंबी लड़ाई लड़ी और वहां अप्रत्यक्ष रूप से अपना शासन स्थापित किया, कंपनी का शासन स्थापित किया। अभी तक हम क्या देख चुके हैं? अभी तक हम देख चुके हैं कि कंपनी काफी क्षेत्रों में विस्तार कर चुकी है। बंगाल के क्षेत्र में कर चुकी थी, मैसूर का क्षेत्र हो गया, मराठा का क्षेत्र हो गया, ठीक है, या मद्रास वाले क्षेत्र में कर चुकी थी। और अब ये जो पश्चिमी क्षेत्र है, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है, तो अफगानिस्तान वाले हिस्से में भी अप्रत्यक्ष नियंत्रण स्थापित कर चुकी थी। 1843 में सिंध भी कब्जे में आ गया, लेकिन अब तक पंजाब में महाराजा रणजीत सिंह शासन कर रहे थे और कंपनी की हिम्मत नहीं हुई थी कि वह पंजाब पर अपना नियंत्रण स्थापित करे। अठारह सौ उनचालीस में जैसे ही महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु होती है, अंग्रेज सिखों से युद्ध लड़ते हैं, दो आंगल सिख युद्ध होते हैं और उसके बाद कंपनी के द्वारा पंजाब का भी अधिग्रहण कर लिया जाता है अठारह सौ उनचास में, 1849 में। तो अब तक बात समझ में आ रही है ना बच्चों कि किस तरह से कंपनी की हिम्मत बढ़ती जा रही है। कंपनी धीरे धीरे भारतीय रियासतों का, भारतीय क्षेत्रों का अधिग्रहण करती जा रही है। नेक्स्ट एक और नीति की बात करते हैं, ये है विलय नीति। लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति के बारे में तो आप सभी ने कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा। लॉर्ड डलहौजी जिन्होंने कि 1848 से लेकर 1856 तक भारत में शासन किया, यहाँ गवर्नर जनरल रहे। इन्होंने विलय की नीति अपनाई। क्या थी यह नीति? लॉर्ड डलहौजी की नीति क्या थी? इनकी नीति थी कि यदि किसी रियासत के शासक की मृत्यु हो जाती है, वहाँ के राजा की मृत्यु हो जाती है, और यदि राजा का अपना कोई पुत्र नहीं है, उसका कोई पुरुष वारिस नहीं है, तो उसकी रियासत कंपनी के द्वारा हड़प ली जाएगी। ये थी डलहौजी की विलय नीति, यानी कंपनी उस रियासत को अपने साम्राज्य के अंदर मिला लेगी। और हम देखते हैं कि इस नीति के कारण ही सतारा, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर व झांसी आदि अंग्रेजों के क्षेत्र में चले गए थे। तो ये क्षेत्र हमें याद रखने हैं कि किन किन क्षेत्रों को लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति के तहत अंग्रेजों को साम्राज्य में मिलाया गया। सतारा, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर व झांसी। आगे चल के हालांकि अवध पे काफ़ी समय से अंग्रेजों की निगाहें थी, कोई प्रॉपर कारण नहीं मिल पा रहा था, अच्छा रीजन नहीं मिल पा रहा था जिससे कि अवध पर नियंत्रण स्थापित करे। लेकिन 1856 में कंपनी ने कुशासन का, कि यहाँ पर खराब शासन हो रहा है, ढंग से शासन नहीं हो रहा है, कुशासन का आरोप लगा करके अवध को भी अपने नियंत्रण में ले लिया। अवध की जनता इससे बहुत ज़्यादा आक्रोशित हुई और हम जब देखते हैं आगे चलकर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, तो उसमें अवध की जनता ने काफ़ी बढ़ चढ़कर भाग लिया। तो कई बार ये क्वेश्चन भी आता है कि कौन सी ऐसी रियासत थी जिस पर कुशासन का आरोप लगा करके अंग्रेजी राज्य में मिलाया गया, अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाया गया, तो कौन सी रियासत थी? वो थी अवध की रियासत। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए यहाँ पे विभिन्न मानचित्र के माध्यम से ये दर्शाया गया है कि कंपनी का शासन किस तरह से फैला है, यानी कंपनी का फैलता शासन। इसमें जो येलो कलर से अपने को बताया गया है, पीले कलर से जो दिखाया गया है, वो बताया गया है कंपनी का साम्राज्य। हमने देखा शुरुआत में जो कंपनी का क्षेत्र था वो पश्चिम बंगाल वाले क्षेत्र, बनारस हुआ, ये उत्तर प्रदेश वाला और ये कलकत्ता वाला क्षेत्र, और थोड़ा यहाँ पे देख लो आप मद्रास वाले क्षेत्र पे, यहाँ पर कंपनी का नियंत्रण था। धीरे धीरे क्षेत्र का और विस्तार हुआ। ये देख पा रहे हैं आप, पूरा जो दक्षिण भारत है वो एक तरह से नियंत्रण में आ गया था, और यहाँ पर जो पूर्वी भारत है उस पर भी अपना नियंत्रण इन्होंने स्थापित किया, मराठा वाले क्षेत्रों पर भी। और फिर हम लास्ट में देख रहे हैं कि कंपनी किस तरह से, देखिए किस तरह से कंपनी के नियंत्रण में वृद्धि हो रही है। यहाँ पश्चिमी जो क्षेत्र है वो भी नियंत्रण में आ चुका है, और ये आप देख पा रहे हैं पूरा दक्षिणी क्षेत्र भी, पूर्वी क्षेत्र में भी कंपनी अपने साम्राज्य का विस्तार कर रही है। यानी हम देखते हैं कि उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध तक कंपनी ने काफ़ी अच्छी खासी स्थिति भारत में बना ली थी। तो बच्चों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में और देखेंगे कि किस तरह से कंपनी ने भारत में शासन करने की नीति अपनाई, उसका प्रशासनिक रवैया कैसा रहा। धन्यवाद।